हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Himanshu एंड आज मैं थोड़ी सी अलग वीडियो बनाऊंगा PowerPoint के ऊपर एंड ये वीडियो है ऑन infographics. Now अगर आपको इस टर्मिनोलॉजी के बारे में नहीं पता कि infographics क्या होता है, लाइक अभी जो आप ग्राफिक यहाँ पे देख पा रहे हो, मैं इसमें एनिमेशन अभी फ़िलहाल नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि वो बिल्कुल सटीक नहीं है, लेकिन इसमें बहुत ही अच्छी तरह का graphics एंड बहुत ही अच्छा एनिमेशन इस्तेमाल किया जाता है जिससे वो दिखने में बहुत आई कैची लगे। तो यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, you will not be believe कि ये जो graphics है ये shape की मदद से बनाया गया है। नाउ मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि ये एग्जैक्टली कैसे तैयार किया गया है। तो मैं एक नया PowerPoint की फ़ाइल ले लेता हूँ और यहाँ पर जो है कम्प्लीटली ब्लैंक लेआउट लेता हूँ मैं। तो ये कम्प्लीटली ब्लैंक है। यहाँ पे जो भी ये graphics बनाई गई है वो shape की मदद से बनाई गई है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ एंड shape के अंदर मैं ये वाला shape ले लेता हूँ, शेवरॉन, एंड क्लिक कीजिए और इस shape को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। नाउ ये जो येलो आपको बटन नज़र आ रहा है, इसको पकड़ के आप इसका कर्वेचर या तो बहुत ही थिन कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा लाइक this, तो which will look good, that's more than sufficient. इतना करने के बाद अब इसके अंदर सबसे पहला काम मैं ये करूँगा कि फॉर्मेट में शेप आउटलाइन में जाके मैं इसके आउटलाइन को हटा देता हूँ। नाउ बीच में से मुझे एक डिवाइडर इसके अंदर लाना है, तो उसके लिए मैं स्क्वायर का इस्तेमाल करूँगा। तो यहाँ पे मैं स्क्वायर को ले लेता हूँ एंड काफ़ी बारीकी से बीच में आप ये स्क्वायर को ड्रॉ कर देंगे। इसको प्रॉपरली प्लेस कर देता हूँ मैं, फाइन। Now इसके बाद जो है मैं इसको एंड इस ग्राफिक दोनों को मैं सेलेक्ट करता हूँ। अच्छा, इसमें से फॉर्मेट पे मैं जाता हूँ। फॉर्मेट में जाने के बाद यहाँ पे मर्ज शेप में जाइए एंड यहाँ पे जाके आपको करना है फ्रेगमेंट। फ्रेगमेंट करने से क्या होता है, यहाँ पे जहाँ पर भी लाइन के थ्रू या शेप जहाँ पे आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसके ऊपर बेस्ड करते हुए ये इस पूरे डेटा में डिवाइडर क्रिएट कर देगा, यानी शेप्स को अलग अलग कर देगा। तो मैं फ्रेगमेंट पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो ये पूरा हिस्सा अलग हो चुका है। तो मैं ये बाहरी हिस्से को सिलेक्ट करता हूँ इतना एंड करता हूँ डिलीट। तो आप देख सकते हैं बीच में एक लाइन सी आ गई है। अब मैं इस हिस्से को एंड इसको दोनों को मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड अगेन जाता हूँ शेप आउटलाइन में और करता हूँ नो आउटलाइन।
इसके बाद मुझे इसमें एक बॉक्स देना है, लेकिन उससे पहले मैं इसमें कुछ इफेक्ट देता हूँ। तो उसके लिए जो है मैं यहाँ पर जाता हूँ एंड शेप फिल इफेक्ट में जाके आप यहाँ पे जितने भी पैटर्न बने हुए इनका इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं ये ग्रीन वाला पैटर्न सबसे पहले लेता हूँ, यहाँ पे सबसे लाइट वाला पैटर्न सबसे पहले लूँगा। उसके बाद मैं इस पर्टिकुलर शेप को सिलेक्ट करता हूँ और लाइट से ठीक थोड़ा सा ज़्यादा डार्क वाला पैटर्न इसको मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। नेक्स्ट जो है यहाँ पे मैं अगेन एक स्क्वायर बॉक्स बनाऊंगा, तो उसके लिए मैं अगेन इस शेप को ले लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं स्क्वायर बॉक्स को रख देता हूँ। नाउ इसमें से भी मैं आउटलाइन को हटा देता हूँ एंड यहाँ पर जो मैं कलर देता हूँ वो है सबसे डार्क वाला कलर। Now इन दोनों हिस्से को मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड राइट क्लिक करते हुए मैं कर देता हूँ इन फ्रंट। तो आप देख सकते हो ये फ्रंट में आ चुका है। अच्छा, ये इफेक्ट थोड़ा सा गड़बड़ है तो मैं इसको fine, now it's looking good. Now इसके अंदर जो है दोबारा से मैं स्क्वायर बॉक्स लूँगा एंड यहाँ पे मैं इसको ड्रॉ कर देता हूँ। जो स्क्वायर बॉक्स आप ड्रॉ कर रहे हैं, ध्यान रहे ये इस कंप्लीट पोर्शन से स्मॉल होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। एंड यहाँ पे मैं इसको प्लेस कर देता हूँ प्रॉपरली, थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ। फाइन। इसका जो है इसका भी मैं यहाँ से आउटलाइन को हटा देता हूँ एंड यहाँ पर इसका जो कलर मैं दूंगा वो है हल्का सा greyish colour, that's fine. अब मैं इस पूरे पोर्शन को यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, इसको एंड इसको वंस अगेन, और इसको भी मैं रखता हूँ इन फ्रंट। तो कुछ इस तरह का इफेक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। Now next इसमें मैं कुछ टेक्स्ट लिखना चाहता हूँ, तो ये टेक्स्ट बॉक्स में ले लेता हूँ यहाँ से और यहाँ पे मैं टेक्स्ट अपना लिख सकता हूँ। तो मैं करता हूँ this is some text on the graphics, here you may type as per your requirement। ठीक है। नाउ इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पे प्लेस, और ये कुछ ज़्यादा ही फॉन्ट में है तो मैं इसका फॉन्ट हल्का सा कम कर देता हूँ, that's 14 would be sufficient. And इसको थोड़ा सा प्रॉपरली प्लेस कर देते हैं। तो आपके अगर इसकी स्टाइलिंग पसंद है तो it's okay, लेकिन अगर स्टाइलिंग इसकी आपको पसंद नहीं है तो आप कुछ डिफरेंट कलर ऑप्शंस वगैरह दे सकते हैं।
तो that's fine. अब इसके अंदर जो है इसको सिलेक्ट कीजिए एंड अंदर का जो टेक्स्ट बॉक्स है उसको भी आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो पहले टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट कर लीजिए, that would be better. And then बाहर का जो शेप था उसको सेलेक्ट कीजिए एंड then control जी दबाइए। कंट्रोल जी ग्रुपिंग के लिए होता है, तो मैंने कंट्रोल जी दबाया तो ये ग्रुप में कन्वर्ट हो गया। दोबारा से मैं इसको और इसको सेलेक्ट करता हूँ एंड करता हूँ फ्रंट, तो ये फ्रंट में आ गया। फाइन। देखिए हम जो टेक्निक अपनाते हैं वो ये है कि हम एक ही के ऊपर सारी चीज़ें करते हैं एंड बाकी जितने भी और भी हमें बनाने हैं उनको सिंपली हम कॉपी कर लेंगे। अच्छा, तो ये क्योंकि एक सिंगल ग्रुप में कन्वर्टेड है ये वाला हिस्सा पूरा, इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर सकते हैं अगर करना चाहें तो, नहीं, that's fine. Okay, अब नेक्स्ट जो है इसके अंदर एनिमेशन हमें लगाने हैं, तो मैं इस पे जाता हूँ सबसे पहले एंड एनिमेशन पे। एनिमेशन के अंदर मैं इसमें जो देना चाहता हूँ वो है let's say wipe. Okay, फिर इस पे जाता हूँ, इस पे भी मैं दे देता हूँ वाइप। फाइन, तो ये पहला हो गया, ये है दूसरा। थोड़ा सा प्रीव्यू करके देखते हैं इसको। फाइन, उसके बाद में ये पिछला जो बॉक्स है उसको लेता हूँ और यहाँ पे मैं दे देता हूँ let's say split, या फिर इसके अंदर मैं दे सकता हूँ फेड। फाइन, फिर इस वाले पोर्शन को सिलेक्ट करता हूँ और इसके अंदर जो मैं देना चाहता हूँ वो यहाँ पे लिस्टेड नहीं है। मैं मोर एंट्रांस इफेक्ट्स पे चला जाता हूँ और यहाँ पे मैं दे देता हूँ let's say fly in, dissolve in, pick in कर देते हैं। ओके, लेकिन पिक इन के अंदर जो इफेक्ट है वो मैं अलग देना चाहता हूँ, तो करता हूँ फ्रॉम राइट। तो ऐसा लगेगा कि जैसे ये अंदर से यहाँ पे निकल रहा है। या आपने देखा होगा प्रीव्यू में ये बहुत फास्ट काम कर रहा था, तो इसकी ड्यूरेशन जो है बढ़ा देता हूँ, जिससे थोड़ा सा ग्राफिक स्मूथली होता हुआ नजर आए। तो देखते हैं, वंडरफुल। ओके, तो इतना भी हो गया है। तो इस पूरे एरिया को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। वंस पर्टिकुलर पोर्शन सेलेक्ट हो चुका है, आपको दबाना है कंट्रोल का बटन एंड सिंपली इसको आप नीचे प्लेस कर दीजिए। इसके अंदर लाइन या फिर सजेशंस आते हैं तो उनके हिसाब से आप इसको प्लेस कर सकते हो। दोबारा मैं कंट्रोल का बटन दबाए रखा है, एक और नीचे मैं ले आता हूँ इसको। वंडरफुल। Now एक और ले लेता हूँ यहाँ पे।
Now ये जो मैं यहाँ पर जो मैंने किया कंट्रोल जेड, सॉरी कंट्रोल दबाते हुए यहाँ पर जो मैंने क्रिएट किया, इसका जो बेसिकली डायरेक्शन है वो मैं बदलना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे इस पूरे को एक सिंगल इसे सिंगल शेप में कन्वर्ट करना होगा। तो उसके लिए जो है मैंने पूरा ये सेलेक्ट कर लिया है एंड इसके बाद अगेन मैं करता हूँ कंट्रोल जी, तो ये पूरा सिंगल में कन्वर्ट हो गया। एंड then उसके बाद फॉर्मेट पे जाता हूँ, रोटेट, एंड रोटेट में मैं कर देता हूँ फ्लिप हॉरिजॉन्टल। Now इसके अंदर जो है जब आप ऐसा करते हो ग्रुप से जो डिफरेंट शेप में डेटा था और उस पर आपने डिफरेंट एनिमेशन लगाए थे, उन डिफरेंट शेप्स को अब आपने ग्रुप का इस्तेमाल किया है तो वो सिंगल ग्रुप में कन्वर्ट हो गया, तो एनिमेशन हट जाएगा। तो पहली चीज़ हमें जो करनी है इसके अंदर वो है अनग्रुप। तो इसको मैं पूरे पोर्शन को पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आप जाइए फॉर्मेट पे एंड ग्रुप के अंदर अनग्रुप का ऑप्शन है, क्लिक कर लो। Now again इस पर मैं एनिमेशन सेट करूँगा, तो मैं यही के एनिमेशन को यूज़ कर लेता हूँ। मैं जाता हूँ एनिमेशन पे, तो यहाँ पर जो एनिमेशन लगा हुआ था एनिमेशन पेंटर, उसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। यहाँ पर जो एनिमेशन लगा हुआ है एनिमेशन पेंटर, उसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। अगेन जो एनिमेशन मैंने यहाँ पे लगा के रखा है, सॉरी जो यहाँ पे अप्लाई कर रखा है उसको एनिमेशन पेंटर एंड यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। फिर ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर जो एनिमेशन लगा है वो इस वाले एनिमेशन पे इस्तेमाल करते हैं। ना यहाँ का जो एनिमेशन है इसमें थोड़ा सा चेंजेस हम करेंगे। यहाँ पे जो इसका डायरेक्शन है ये मैं फ्रॉम लेफ्ट करता हूँ। नाइस। तो इस वाले पोर्शन के लिए अगर मैं थोड़ा सा प्रीव्यू करना चाहूँ, ओके फाइन, ये सही से काम कर रहा है। उसके बाद ये हो गया तीसरा पार्ट, ये हो गया चौथा पार्ट, वंडरफुल। Now इसी का मुझे एक और पोर्शन चाहिए होगा, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल दबाते हुए अगेन मैं इसकी कॉपी बना लेता हूँ नीचे लाइक this, और इसको भी मैं नीचे प्लेस कर देता हूँ ओवर here. Nice. Now इतना करने के बाद ये इसमें कलर थीम जो है मैं अलग कर सकता हूँ, तो वो कैसे करेंगे, मैं यहाँ पर जाता हूँ फॉर्मेट एंड शेप फिल के अंदर अब इसकी बारी है, तो मैं ये यहाँ पे ले लेता हूँ लाइट वाला कलर, इस पे इससे थोड़ा सा डार्क कलर, एंड फिर ये जो बटन, ये जो स्क्वायर वाला बटन है, नो फाइन, इस पे हम देंगे सबसे ज़्यादा डार्क कलर। फिर जाता हूँ मैं इस पे शेप फिल, इस पे मैं दे देता हूँ अगेन ये, इस पे मैं देता हूँ इसी का थोड़ा सा डार्क वर्जन, और जो ये बैकग्राउंड में स्क्वायर डाला था इस पे मैं देता हूँ सबसे डार्क का पोर्शन। ओके, अब आते हैं इस पे, इस पे भी अगेन मैं देता हूँ थोड़ा सा लाइट पोर्शन एंड then इसका थोड़ा सा, एंड यहाँ पर सबसे ज़्यादा डार्क पोर्शन।
आओगे तो
फिर बारी है लास्ट वन की, तो इस पे मैं दे देता हूँ let's say this one, यहाँ पर ये, and this one is going to be the darkest of this. Nice. Now इसके अंदर जो एक चीज़ बची है कि ये पहला है या अच्छा, इसके एनिमेशन को समझने के लिए एनिमेशन पे जाके एनिमेशन पेन हम यहाँ पे ले आते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 1 2 3 रेक्टेंगल वाला एनिमेशन है and group 11 that is fourth animation. तो यहाँ पे ये 1 2 3 2 3 एंड 4 एनिमेशन, ठीक है। उसके बाद जो है वो है यहाँ पे 6 7 4 के बाद है सॉरी 5 5 6 7 8, तो इस तरह का है। तो एक एक पर्टिकुलर शेप के ऊपर 4 एनिमेशन अप्लाई कर रखे हैं हमने बेसिकली। तो जो ये 15 16 यहाँ पर आपको दिख रहा है, सॉरी यहाँ पर जो स्टार्टिंग है वो है 13 14 15 एंड 16, उसके बाद है 17 18 19 20 यहाँ पर है। तो यहाँ पर जो 13 14 15 एंड 16 है, यानी ये पर्टिकुलर पोर्शन है, तो 1 2 3 एंड 4, इसको जो है मैं प्लेस करना चाहता हूँ 4 के बाद, यानी यहाँ पे हो रन, तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए एंड 4 के बाद इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। तो पहला ये रन हुआ, फिर दूसरे पोर्शन पे ये वाला रन होगा, फिर तीसरे पे अपने आप ये वाला रन होगा, 9 10 11 12 यहाँ तक चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे इसको बदलना है, that is 13 14 15 16, जो कि 17 18 19 20 जो है, यानी ये, ये, ये एंड ये, इसको सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे ले आता हूँ, that is यहाँ तक हो गया 12 एंड 17 तक हो गया, फिर है 13, 14, यानी 12 के बाद। तो मैं यहाँ पे इसके 12 के बाद यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। That's fine. एक बार प्रीव्यू करके देख लेते हैं इसे।
20,000 देके आए।
Nice,
20,000 दादा
and then this one, and here we go, and the last one. तो इस तरह से हम कोई भी बहुत ही अच्छा infographics बना सकते हैं इसमें। लेकिन एक खामी है जो मैंने शुरुआत में थोड़ी सी गड़बड़ कर दी थी, वो ये है कि आपको एनिमेशन पेन पहले ही लाना है। अभी इनके अंदर जो बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो है स्टार्ट ऑन क्लिक, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। पहले के अलावा बाकी जितने भी आपके हैं उनमें होना चाहिए स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस। तो क्लिक की ज़रूरत ना पड़े, वो स्टार्ट हो जाए आफ्टर जैसे ही प्रीवियस ख़त्म हो चुका है, तो स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस। तो इन सब पे ये चीज़ होनी चाहिए, क्योंकि जब आप इसे रन करोगे तो ये तो क्लिक पे होगा एंड बाकी स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस होना। मैं एक ठीक करके बता देता हूँ, बाकी जो है उसी तरह से आपको ठीक करना है। तो यहाँ पे स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस, और ये जो सेटिंग है जब आप पहला बनाओगे उसी वक्त आप बाकी की सेटिंग भी सेट कर लीजिएगा, जिससे कि आपको एक एक करके ना करना पड़े। तो एक हम कर चुके हैं तो उसका हम देख लेते हैं। तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा जब एक्चुअल में हम इसे रन कर रहे होंगे। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching. और अगर आपको इसी तरह के वीडियोस पसंद है या फिर और भी अगर आपको देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching. Have a nice day.